मतदाता दिवस के मौके पर पधान मंत्री नरेंद्र मोदी नव मतदाताओं से आज बात करने वाले हैं सिधर रूख करते हूँ अगे लिए भी ये पहला आउसर होगा और मुझे अच्छा लगा इन नव मतदाता को नमन करने का कारकम है नमो नव मतदाता तो मैं सबसे पहले सभी नव मतदाताओं को भारत का भाग्य निर्मान करने के लिए नमन करता हूँ मैं देख पा रहा हूँ कि बड़ी संख्या में बेटियां आज इस कारकम से जुड़ी हुई है आज राष्ट्रिय मतदाता दिवस है इस महत्वकूर दिन देश के सबसे युवा मतदाताओं के बीच आना अपने आप में उर्जा से भर देने वाला है मैं आप सभी को राष्ट्रिय मतदाता दिवस की बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों 18 से 25 वर्ष की आयू ऐसी होती है जब किसी का भी जीवन बहुत से बदलावों का साक्षी बनता है इनी बदलावों के बीच आप सभी को एक और जिम्मेदारी साथ साथ निभानी है ये जिम्मेदारी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोकरिसी में भागीदारी की है मैं जानता हूँ कि आपकी एज में किसी भी नई शुरुवात के लिए सबसे ज़्यादा अक्साइडमेंट होता है लेकिन आपकी ये शुरुवात बहुत ही अलग है बोटर लिस्ट में नाम रजिस्टर होते ही अब आप देश के डेमोकरिटिक प्रोसेस का सबसे महतोपुण हिस्सा बन गए है मेरे युवाज साथियों आप सभी के लिए ये टाइम पिरियर्ड ये काल चक्र दो वजों से बहुत एहम है एक आप सभी ऐसे समय में वोटर बने हैं जब भारत का अमरत काल शुरू हुआ है और दूसरा कल 26 जन्वरी को देश अपना 75 गंतिंत्र दिवस मनाएगा अगले 25 साल आपके लिए भी और भारत के लिए भी दोनों के लिए बहुत ही महत्वपुड है आपको अगले 25 साल अपना और भारत दोनों का भविशत्य करना है इन 25 वर्सों में आप कई बार अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे ऐसे में जीले प्रदेश और देश के स्थर पर होने वाले सारे चुनावों में आपकी जिम्मेदारी सबसे बड़ी होगी आज जब देश 2047 तक विशित भारत बनने के लक्ष पर काम कर रहा है तो आपका वोट ये तै करेगा कि भारत की दिशा क्या होगी जिस तरह याद रखिये दोस्तों जिस तरह 1947 से 25 साल पहले भारत के नवजमानों पर देश को स्वकंत्र कराने का दारो मदार था उसी तरह 2047 के पहले के इन 25 सालों में आप पर विशित भारत के निर्बयान की जिम्मेदारी है हमारे बीच जब भी स्वतंत्रता सेरानियों का नाम आता है तो उन में से अनेकों लोग ऐसे होते हैं जिनकी उम्र अठारा से 25 साल के बीच ही थी उनके नाम आज भी इतिहास के पन्नों में स्वरन अक्षोरों में लिखे जाते हैं आपके सामने भी एक ऐसा ही मौका है विक्सित भारत के अमरित काल की गाधा में आपका नाम स्वरनाक्षोरों में कैसे लिखा जाए ये आपको तै करना है अगले कुछ सालों में हम स्पेस, डिफेंस, मैनुफेक्टरिंग, टेकनलोजी, इनोवेशन और ऐसे कई सेक्टरस में कहां पहुचेंगे ये सब आप पर निर्वर होगा हमारी गती, हमारी दिशा, हमारी एप्रोच कैसी होगी ये सब आप तै करेंगे और इसका एक बड़ा माध्यम मतदान ही होगा बविश्य के भारत में आपके लिए संभावनाए कैसी होगी इसकी जिम्मेदारी उन लोगों पर होगी जो इस कालखन में देश की व्यवस्ता समा लेंगे ऐसे में उन लोगों का सही चुनाव हो ये जिम्मेदारी आप नवजवान मतदाताओं पर है आपके लिए जरूरी है कि अगले भारत का भाग्य उजवल बनाने के लिए वोड़ दे इसलिए याद रखिएगा आपका एक वोड़ और देश के विकास की दिशां दोनों आपस में जुड़े हुए हैं आपका एक वोड़ भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थे ववस्ता बनाएगा आपका एक वोड़ भारत में एक स्थीर और बड़े बहुमत वाली सरकार बनाएगा आपका एक वोड़ भारत में तेज रिफॉर्म को उसकी गती को और तेज गती देगा आपका एक वोड़ भारत में डिजिटल क्रांती को और उर्जा देगा आपका एक वोड़ पहलिये भारतिय को अपने दम पर अंतरिश में पहुचाएगा आपका एक वोड़ अंतरिश में भारत का पहला स्पेस स्टेशन स्थापित करवाएगा आपका एक वोड़ भारत में पहला पैसेंजर एरक्राप बनवाएगा आपका एक वोड़ दुनिया में भारत के साख और बढ़ाएगा इसलिए आपके एक वोट में बहुत बड़ी ताकत है साथियों जब देश में पूर्णा बहुमत वाली सरकार होती है जब देश में स्थीर सरकार होती है तो देश बड़े फैसले लेता है दसकों से लटकी हुई समस्याओं को सुल जाकर आगे बढ़ता है आप देखिए ये हमारी पूर्णा बहुमत की सरकार है जिसमें जम्मु किश्मीर में आर्टिकल 370 हटाकर दसकों का इंतजार खत्म किया ये हमारी पूर्णा बहुमत की सरकार है जिसने GST जैसी आधुनिक टैक्स व्यवस्ता लागू कर देश का कई दसक पूराना इंतजार समाप्त किया ये हमारी सरकार है जिसने नारी शक्ती बंदन अधिनियम बना कर देश की महलाओं का बरसो पूराना इंतजार खत्म किया ये हमारी सरकार है जिसने तीन तलाग के खिलाब कानून बना कर मुस्लिम बहन बेटियों में इंसाब की उम्मीद बढ़ाई यह हमारी सरकार है जिसने तीन दसकों के इंतजार के बाद नई राष्टिय सिख्छा निती लागों की यह हमारी सरकार है जिसने SC, ST, OBC का हित सुरक्षित रखते हुए भी गरीब युवाओं को 10% आरक्षण का प्रावधान किया और यह हमारी सरकार है जिसको आयोध्या में राम लला के विग्र की प्राण प्रतिक्स्तागा साक्षी होने का आउसर मिला है जब देश में पूर्णा भहमत की सरकार होती है तो नीती में निरनयों में स्पष्ठता होती है इसका सीधा प्रभाव वैश्विक्स तर पर देश की साक्ष पर भी पढ़ता है और सात्यों मैं बताता हूँ मैं जब दुनिया के बड़े-बड़े दिग्यजों को मिलता हूँ ना बड़े बड़े नेताओं को मिलता हूं ने दुनिया के कोई भी बड़े देश हो जब मैं उनसे हाथ मिलाता हूं तो अकेला मोधी हाथ नहीं मिलाता है एक सो चालीस करोड देशवासी मेरे साफ खड़े होते है और ये ये दुनिया को प्रभावित करता है ये ताकत होती है पुर्ण बहुमत वाली सरकार की आज दुनिया में भारत की साख एक नई उचाई पर है आज भारत के पास्पोर्ट को बड़े गर्व के साथ दुनिया में देखा जाता है और ये युवाओं के लिए बहुत बड़ी ऑपर्चुनिटी है इस वज़य से बीते वर्षों में भारत में रिकॉर्ड एफडियाई आया है भारत का विदेशी मुद्रा भंडार भी आज रिकॉर्ड स्कर पर है कभी सोना गिर्वी रखना पड़ता था आज दूसरी स्थिती है ये देश में रोजगार के भी नए मोके लगातार बना रहा है साथियों आपको याद होगा लाल किले से मैंने कहा था कि यही समय है सही समय है दस बारा साल पहले भारत में जिस तरह की परिस्तित्यां थी उन्होंने देश के युवाओं का भविश अंदकार में परा दिया था उस समय आप मैंसे बहुत सारे लोग कोई आट साल का होगा कोई दस साल का होगा कोई बारा साल का होगा हो सकता है उस समय की सारी स्थित्यां आपको पता भी नहों आज फित्या बदली है अब आज जिन पॉसिबिलिट्स की बात कर रहे हैं 2014 से पहले की जनरेशन ने उनकी उमीद तक छोड़ दी थी आप मैंसे कई न्यूस्पेपर्स पढ़ते होंगे आज हर दिन नई खबर आती हैं कि देश ने इस शक्टर में ये बड़ी उपलब्दी हासिल की लेकिन 2014 से पहले के अकबार खोलिये आज कल वो सब इंटरनेट पर अवेलेबल है तब आए दिन वो जमाना था तब आए दिन करप्षन और स्केम की खबरें हेडलाइन में छपती थी हजानों करूर रुप्यों के गोटाले सामान निबाब थी आज उस समय आए दिन देश के नौजवान सडकों पर उस समय की सरकार के खिलाब प्रदर्शन करते थे मुझे संतोष है कि हम उस अंधकार में स्थिती से देश को बहार निकाल पाए है आज करॉप्षन की नहीं क्रेडिबिलिटी की बात होती है आज स्केम की नहीं सक्से स्टोरीज की बात होती है तब भारत फैजाइल फाव में था दुनिया सोचती थी कि भारत खुद भी डुबेगा और हमें भी ले डुबेगा आज भारत पांच भी बड़ी अर्थ वबस्ता है और दुनिया सोचती है कि भारत के विकास से उसका भी विकास होगा आने वाले कुछ ही वर्षों में भारत दुनिया की टॉब तीन एकोनोमी में शामिल हो जाएगा आने वाले कुछ ही वर्षों में भारत की एकोनोमी सेवन ट्रिलियन डॉलर को पार कर जाएगी अर्थ वबस्ता के इतने बड़े विस्तार का बहुत बड़ा लाब भारत के युवाओं को ही होगा उनके लिए नए नए सेक्टरस में रोजगार के बहुत सारे नए मोके आएंगे इसलिए ही मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है साथियों आज का भारत सबसे युवा है इसी युवा प्रेणा से आज का भारत बड़े लक्षताय करता है और उन्हें प्राप्त भी करता है सोलर एनर्जी से जुड़े कितने ही लक्ष रिन्योबल एनर्जी से जुड़े लक्ष बारत ने तय समय से पहले हासिल करके दिखाए हैं भारत आज दुनिया को दिखा रहा है कि प्रक्रती की रक्षा करते हुए भी विकास कैसे किया जा सकता है आपने देखा है भारत की रेलिवे ने साल 2030 तक जीरो कार्बन एमिशन का लक्ष रखा है भारत ने साल 2070 तक नेट जीरो का भी लक्ष रखा है आज भारत में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी पर अभुत्पर्व जोर दिया जा रहा है बहुती जंद भारत की रेलिवे का 100% इलेक्ट्रिफिकेशन भी होने जा रहा है इसी 22 जन्वरी को सरकार ने सोलर से जुड़ी बड़ी योजना का भी एलान किया है इस योजना के तहत देश के एक करोड घरो में सोलर रूप्टॉब लगाने का लक्ष रखा गया है सरकार का प्रयास है कि हमारे गरीब सात्यों का हमारे मद्दमबर के परिवारों का बिजली बिल तो कम हो ही कुछ लोगा का तो जीरो बिल हो जाएगा वो सिरफ बिल नहीं अपने घर के चछत पर जो बिजली पैदा करेंगे वो बिजली सरकार खरी देगी और ये परिवार बिजली बेच कर भी पैसे कमा सकें साथियों आज का भारत आप युवाओं को बड़ी आशाओं से देख रहा है आप 21 सदी के युवा है आपके पास हजारों साल की विराशत है और इंटरनेट एज में फ्यूचर एप्प्रोच को देखने का सामर्थ भी है दुनिया में ऐसी कोई युवापीडी नहीं है जिसके पास रामायन और गिता की प्रेणा और आर्टिफिशल इंटेलिजेंस पर काम करने का स्कोप दोनों हो आपके पास ट्रेडिक्शन की भी ताकत है और टैलेंट की भी ताकत है आपके पास इंस्पिरेशन भी है इनोवेशन भी है आपके पास संभावनाओं का आस्मान है और साथियों आपका सामर्थ और बड़े आपके हर सपने पूरे हो इसके लिए हमारी सरकार दिन रात काम कर रही है और नवजवानों ये मोदी की गारंटी भी सुन लीजिए आपके सपने आपके सपने ही मेरे संकल्प है मेरी प्राद्पिक्ता आप सभी युवा ही है मैंने हमेशा देश के युवाओं पर सबसे अधिक विश्वास किया है इस विश्वास के कारां सरकार ने ऐसे फैसले किये हैं जो पहले की सरकारों में असंबव से लगते थे हमारी सरकार ने आप सभी युवाओं के लिए ड्रोन से लेकर स्पेस शेक्टर तक को खोल दिया है हमने स्टार्ट अप नीती बनाकर आपके लिए बिजनेस के नए रास्ते बनाए है हमने मुद्रा युज्रा के तहर आपको बिना गरंटी बैंक से लोन लेनी की सुवादिया दिये है आप लोन लिजे गारंटी मोदी देगा युनिवर्सिटी में दाखले के लिए काम एटेस कराने से मुक्ति तक आपके लिए हर चीज आसान करने का काम हमारी सरकार ने किया है स्पॉर्ट सेक्टर में आपका टैलेंट आगे लाने के लिए खेलो इंडिया हो या इंटरनेट रिवलूशन के लिए डिजिटल इंडिया सभी आपके लिए है आज देश में एक से बढ़कर एक हाइर एजुकेशन के संस्थान खोले जा रहा है आज देश में रिशार्ट और इनोवेशन के लिए युवाओं को सरकार हजारों करोड पे दे रही है ये सब इसलिए हैं क्योंकि सरकार आप पर विश्वास करती हैं आपके लिए नए अवसर बढाना चाहती हैं और अभी ये शुरुवात है आज देश में पहले के मुकाबले दो गुनी तीन गुनी तेजी से नए हाइवे बन रहे हैं नए रेल्वे रूट्स का निर्मान हो रहा है आज भारत आधुनिक इंफ्रास्रक्टर पर जितना इन्वेश कर रहा है उतना पहले कभी नहीं किया गया आज देश में जो तारों तरफ इंफ्रास्रक्टर डेवलप्मेंट हो रहा है तो मदताता सम्मेलन को संबोधित कर रहे हैं प्रधान मंप्री नरेंदर मोधी